देखिए, कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट के आदेश बीस पाँच दो हज़ार बाईस से ये तय कर दिया गया है कि ये सूट जो फाइल किया गया है राखी सिंह और चार अन्य महिलाओं द्वारा, जिसमें उन्होंने पूजा का अधिकार मांगा है और डिक्लेरेशन मांगा है, कुछ श्रृंगार गौरी और कुछ देवी देवताओं का नाम बताया है, कुछ विजिबल और इनविजिबल देवताओं का भी नाम को कहा।
जी।
विजिबल मीन्स दृश्य जो दिखते हैं, इनविजिबल माने जो दिखाई नहीं दे रहे हैं।
हम्म
तो इस पर जो हम लोगों की एक पहले से ही एप्लीकेशन पेंडिंग थी, उसका एक विधिक प्राविधान है सीपीसी में, order seven rule eleven.
हम्म।
Order seven rule eleven ये कहता है कि अगर कोई भी मुकदमा कोर्ट में दाखिल होता है तो वह मुकदमा जिस रूप में दाखिल हो रहा है पहले कोर्ट उसको उसी रूप में देखे और उसका जो प्लेंट है कोर्ट उसी को पढ़े और पढ़ने के बाद कोर्ट ये तय करे कि ये मुकदमा चलेगा कि नहीं चलेगा, मतलब मेंटेनेबल है कि नहीं है, बोगस तो नहीं है, किसी कानून से प्रतिबंधित तो नहीं है, जो मुकदमा दाखिल करने आ रहा है उसको मुकदमा दाखिल करने का अधिकार है कि नहीं, ये सब कोर्ट तय करती है।
हम्म। हम्म।
इसका ऑब्जेक्ट ये है इस प्राविधान का कि बोगस मुकदमे या इस तरह के मेंटेने मुकदमे जो मेंटेनेबल न हो वो अनावश्यक कोर्ट में न चले और ऐसे मुकदमे को बहुत ही इनिशियल स्टेज पर ही खारिज कर देना चाहिए। ये एप्लीकेशन हम लोगों की बहुत पहले थी, मार्च दो हज़ार मई जनवरी दो हज़ार इक्कीस की पेंडिंग थी। बहरहाल पहले ये मुकदमा था सिविल जज सीनियर डिवीज़न की कोर्ट में, अब वहाँ जो माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश से आ गया जिला जज साहब के यहाँ। अब जिला जज साहब को ने ये तय कर दिया था कि पहले जो हम लोगों ने एप्लीकेशन दिया है कि यह मुकदमा मेंटेनेबल है कि नहीं, मतलब चलने लायक है कि नहीं, सुनवाई योग करने लायक है कि नहीं, पहले ये तय किया जाए। क्योंकि ये सवाल मैंने खड़ा किया था, लिहाजा आज मेरा आर्गूमेंट दो बजे शुरू हुआ और करीब दो घंटा हमारा हमारी बहस चली है। और उस पर विधिक प्राविधान ये है कि इस नतीजे पर पहुंचने के लिए कि मुकदमा उनका मेंटेनेबल है कि नहीं, उसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट और कई हाई कोर्ट्स का ये बिल्कुल सेटल्ड व्यू है कि ऐसे मुकदमों को कि ये चलने योग्य है कि नहीं, मेंटेनेबल है कि नहीं, सिर्फ उनका प्लेंट ही पढ़ लीजिए, इसमें किसी साक्ष्य की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी कमिश्नर रिपोर्ट की कोई ज़रूरत नहीं है, इवन हम जो रिप्लाई फाइल करें अपना रिटर्न स्टेटमेंट उसकी भी ज़रूरत नहीं है, केवल ओनली उनका प्लेंट देखा जाए और प्लेंट पढ़ने के आधार पर ही ये कोर्ट तय करेगी कि जो ये मांग रहे हैं रिलीफ, अनुतोष, याचना जो कर रहे हैं, वो दिया जा सकता है कि नहीं। अगर हाँ तो कोर्ट में बकिया प्रोसीडिंग होगी केस में, अगर नहीं तो ऐसे केस को इमीडिएटली रिजेक्ट कर दिया जाए क्योंकि बोगस सूट है। ये आर्गूमेंट मेरा आज शुरू हुआ है। उसके बाद मैंने कोर्ट को बताया कि आर्डर सेवन रूल इलेवन में लॉ वर्ड आया है, अगर मुकदमा किसी लॉ से बार्ड हो तो पहले लॉ बताया कि लॉ होता क्या है, इसकी मैंने हिस्ट्री बताई उनको लॉ की। एंशियंट हिस्ट्री में जो पहले के जूरिस्ट थे उन्होंने लॉ को कैसे डिफाइन किया है, लॉ होता क्या है। पहले डिवाइन लॉ हुआ करता था, भगवान का, वो आप इस समय एप्लीकेबल है नहीं। फिर बाद में जो लोग आए, तमाम लोग आए, मुस्लिम शासक आए या किंग होता, पहले किंग हुआ करता था, तो किंग के मुंह से जो निकल गया वही लॉ हो गया। लेकिन अब जब हम लोग यहाँ पर आ गए, ब्रिटिश ब्रिटिश जब आए, तो हम लोग क्या इनेक्टेड लॉ हो गया। वो लॉ जो पार्लियामेंट से और असेंबली से पास होता है वो भी लॉ है। उसके बाद जो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट अपनी जजमेंट जजमेंट देते हैं वो भी लॉ है। तो लॉ का स्कोप बहुत बड़ा है। तो किसी भी लॉ से, एक नहीं, जितने भी लॉ हमारे यहाँ इस समय एग्जिस्ट कर रहे हैं उसमें से अगर किसी एक भी लॉ से अगर कोई मुकदमा बार्ड है, कोई भी लॉ इस मुकदमे को चलाने की अगर अनुमति नहीं देता है, तो ऐसे मुकदमे को इमीडिएटली रिजेक्ट कर देना चाहिए। ये बहस हमने आज शुरू किया और उसके बाद हमने बहुत ही शालीनता के साथ माननीय जिला जज साहब का ध्यान उन्हीं के प्लेन पर ही मैंने आकृष्ट करवाया कि इन्होंने अपने प्लेन में क्या कह के आए हुए हैं। उनके खुद खुद की प्लेन का ये कहना है कि ये आराजी नंबर 9130 ये बता रहे हैं, उसका कोई वो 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 जब वो वो आराजी नंबर कहाँ स्थित है, किस मौजे में स्थित है, ये नहीं बताए। वो आराजी नंबर 9130 कितना बड़ा रकबा है ये नहीं बताए। वो आराजी नंबर 9130 कहाँ कहाँ है, किस एरिया में स्थित है, किस मौजे में स्थित है, ये भी नहीं बता रहे हैं। और यही नहीं,
अंग्रेजी में बोले तो plot number।
plot number, S M plot number, यही नहीं, उनका ये भी कहना है, प्लेंट में उन्होंने एक जगह और लिखा है कि वो आराजी नंबर सेटलमेंट प्लॉट नंबर 9130 और उसके साथ पाँच कोस संलग्न भूमि, पाँच कोस का मतलब करीब करीब मोर देन एट या नाइन माइल्स, इतनी ज़मीन के मालिक आदि विश्वेश्वर खुद हैं।
अच्छा। हम्म।
मैंने एक सवाल किया कि किस तरह से इस आराजी सेटलमेंट प्लॉट नंबर 9130 और उसके साथ संलग्न पाँच कोस भूमि के मालिक आदि विश्वेश्वर, मतलब जो भगवान शंकर का एक नाम है, वो कैसे इसके मालिक हो सकते हैं?
जी। हम्म।
क्योंकि कानून में ये लिखा हुआ है जैसे हम आप ज़मीन खरीद सकते हैं, उसी तरह से देवता भी ज़मीन, देवता के नाम से भी ज़मीन, वो उसको बोलते हैं जूरिस्टिक पर्सन।
जुरिस्टिक
लॉ में केवल लिविंग पर्सन ही जब किसी प्रॉपर्टी का मालिक नहीं हो सकता है, जूरिस्टिक पर्सन भी मालिक हो सकता है। जूरिस्टिक पर्सन जैसे कोई कंपनी हो गई, कोई फर्म हो गया, उसी तरह से डीटी भी है जिसको देवता बोलते हैं।
हम्म। जी हम्म।
तो आज विश्वेश्वर अगर डीटी हैं, देवता हैं, तो वो लॉ में वो रिकॉग्नाइज किया जाएगा कि he is a juristic person.
Hmm.
तो अब 9130 नंबर और उसके साथ संलग्न पाँच कोस भूमि का मालिक जैसे आम व्यक्ति हो सकता है, वैसे ही डीटी भी हो सकती है। और आम व्यक्ति कैसे मालिक होगा? हम किसी संपत्ति या आप किसी संपत्ति के मालिक तभी हो सकते हैं जब कोई व्यक्ति असल ज़मीन का असल मालिक, वह व्यक्ति आपको जो अपनी ज़मीन या अपनी संपत्ति आपको ट्रांसफ़र करे।
हम्म।
डीटी के लिए यह है, भगवत देवता के लिए यह है कि अगर कोई, जब तक कोई ज़मीन का असल मालिक अपनी संपत्ति देवता देवता को अर्पित नहीं करता है, डेडिकेट नहीं करता है, तब तक वह देवता उस संपत्ति का मालिक नहीं होगा। इसके बोलते इसको बोलते हैं डेडिकेशन। इस केस में ये कहीं नहीं बताया जा रहा है कि आराजी नंबर 9130 और पाँच कोस संलग्न भूमि, अब आप समझिए पाँच कोस संलग्न भूमि में तो सारे न जाने कई हजार लोगों के मकान आ जाएंगे। और इसको बता रहे हैं कि इसके आदि विशेषतौर इसके डी जूरे मालिक हैं। लॉ में दो चीज़ें होती हैं, डी जूरे और डी फैक्टो।
De facto.
De facto मतलब असल रियल ओनर। ये खुद कह रहे हैं कि हम डी फैक्टो ओनर नहीं बल्कि हम डी जूरे ओनर हैं, मतलब सिंबॉलिक ओनर हैं। एक तो पहले वहीं उनका सूट फेल कर रहा है। दूसरा उन्होंने ये कहा कि 1669 में वहाँ पर औरंगजेब के फरमान से मन वो आराजी नंबर सेटलमेंट प्लाट नंबर 9130 में जो आदि विश्वेश्वर का मंदिर बना हुआ था, जिसको वो ओल्ड टेम्पल कहते हैं, उसको तोड़ा गया और तोड़ करके वहाँ पर एक मस्जिद बनाई गई जिसको gyanwapi masjid कहते हैं।
हम्म। हम्म।
उनका ये भी कहना है कि वो जो मॉस्क है उस मॉस्क में जो बाहर की दीवारें वगैरह हैं वो सब उसमें वो उनके जो औरंगजेब के जो आर्किटेक्ट थे उन्होंने उसको दिया, स्वरूप दिया।
हम्म। हम्म।
लेकिन साथ ही ये भी उनका कहना है कि 1669 में जब औरंगजेब ने मन, मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बनाया तो औरंगजेब ने कोई वक्फ खुद क्रिएट नहीं किया और जो मस्जिद बनी वह इलीगल है और उस पर मुस्लिम पक्षकारों ने, मुस्लिम लोगों ने उस पर अतिक्रमण किया है, मतलब वह वो ट्रेसपासर हैं, अवैध कब्जा है। तो कम से कम इससे दो बातें साबित हो गई कि मस्जिद बनी उस पर 1669 में, अब वो गलत है कि सही है, लेकिन मस्जिद का बनना आप स्वीकार करते हैं और साथ ही ये भी स्वीकार करते हैं कि उस पर मुस्लिम अतिक्रमण किए हुए हैं, इसका मतलब कि मुस्लिम का पोजीशन भी आपको एडमिटेड है। तो मस्जिद का बनना और पोजीशन मुस्लिमों का होना, ये दो चीज़ वे स्वीकार करते हैं। फिर मज़े की बात यह है उनका कहना है कि उस परिसर में जो एस एम जो एस एम प्लॉट नंबर नौ हज़ार एक सौ तीस है, मैंने पहले ही बता दिया कि वो कहाँ है ये पता नहीं चल पा रहा है अभी, लेकिन ये उनकी खुद की केस है कि वहाँ पर श्रृंगार गौरी, गणेश जी, हनुमान जी, महादेव जी और कुछ विजिबल और इनविजिबल देवताओं की इमेजेस हैं, प्रतिमाएं हैं, उसका हमको पूजा करने दिया जाए। हम लोग सवाल ये है कि इनविजिबल देवता की पूजा आप कैसे कर पाएंगे?
और वो इनविजिबल देवता कहाँ है? वो बिहाइंड द अर्थ हैं, इनसाइड द अर्थ हैं, या एबव द अर्थ हैं, या इन द स्काई हैं, या इस तरफ हैं या उस तरफ हैं। जहाँ आप कह देंगे कि हमारा ये इनविजिबल देवता हमारा यही है, हम यही पूजा करेंगे, आपकी बात मान लिया जाएगा। कानून जो है, जो प्रॉपर्टी एग्जिस्ट करती है, जो अस्तित्व में है, उसके बारे में मुकदमों का निस्तारण करती है, विवाद हल करती है। जो चीज़ें अदृश्य हैं उसके बारे में कैसा सूट, किस बात का सूट? और आप बताते हैं कि ये जो माँ श्रृंगार गौरी, महादेव जी या अन्य जो चार पांच देवताओं का नाम बता रहे हैं, उसके साथ कुछ विजिबल देवता हैं, तो वो विजिबल देवता कौन है, उनका नाम बताइए आप। अगर विजिबल देवता हैं तो उनका भी नाम बताइए आप। सबको नेम, सब, सब सबको नाम दीजिए। कोई देवता बिना नाम का तो होगा नहीं, बेनाम का तो होगा नहीं, सबके नाम होते हैं। गणेश जी हो सकते हैं, शंकर जी हो सकते हैं, हनुमान जी हो सकते हैं, विष्णु जी हो सकते हैं, ब्रह्मा जी हो सकते हैं, गॉडेस दुर्गा हो सकती हैं, गॉडेस लक्ष्मी हो सकती हैं, गॉडेस सरस्वती हो सकती हैं। कोई भी डीटी बिना नाम की नहीं है। तो चार पांच देवता का तो आप नाम बता रहे हैं, बकिया को बता रहे हैं कि ये विजिबल है, कुछ इनविजिबल है, तो आपका प्लेन तो अपने आप में वेग है। और कैसे वो उसके मालिक हुए आप, ये भी आप नहीं बता रहे हैं। तो कुल मिला करके अभी तक अभी तक जितना मैंने आज आर्गूमेंट किया दो घंटे तक, ये पूरा हमने ये कॉन्सेंट्रेट किया इस बात पर कि अगर आप ये कहते हैं कि औरंगजेब ने, अगर उन्हीं की बात मान लिया जाए, क्योंकि हम उन्हीं के प्लेन की बात कर रहे हैं, अगर हम आप ही की बात मान लें कि 1669 में औरंगजेब ने मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बनाया, गलत काम किया, लेकिन मस्जिद बनी 1669 में, तब से लेके आज तक वही है। अभी मैं आगे आर्गू करूंगा, जब वर्शिप एक्ट पे आऊँगा तो वो वो अभी वो अभी हमारा बाकी है, वो वो उसको बाद में हम आज समय नहीं मिला, मंदिर को आर्गू करूँगा। लेकिन अगर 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 आप मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बना और वो कंस्ट्रक्शन मस्जिद का इलीगल है, तो आप प्लेंटिफ हो, पहले आप ये बताओ कि जिस संपत्ति का मालिक होना आप कहते हैं आराजी नंबर 9130 और पाँच कोस भूमि, उसके मालिक आदि विशेश्वर कैसे हुए? अगर आप मालिक नहीं हैं तो मुझको गलत करने का अधिकार आपको भी नहीं है।
आप ये कह रहे हैं बेसिकली कि पहले उनको अपना टाइटल प्रूफ।
अपना टाइटल साबित करो। आप हाउ, आप कैसे कह सकते हैं कि देखिए ये खुद कह रहे हैं कि उन्होंने खुद जो है अपने को वहाँ पे आदि विश्वेश्वर जो है वो खुद प्रकट हुए और खुद वो स्वयं, कोई व्यक्ति या कोई रीति किसी प्रॉपर्टी का स्वयं में मालिक नहीं हो जाती है। प्रॉपर्टी का मालिक होने के दो ही चीज़ें हैं, या तो प्रॉपर्टी किसी व्यक्ति से ट्रांसफ़र हो, चाहे वो सेल से हो, चाहे कोई हमको गिफ्ट करे, चाहे हमें कोई एक्सचेंज करे, चाहे हमें कोई लीज करे, चाहे हमें कोई विल करे। और दूसरा प्रॉपर्टी कैसे मिलती है? बाय सक्सेशन। क्या मेरे, मेरे बाप की प्रॉपर्टी है, मेरा बाप मर गया तो उसके मरने के बाद वो राइट हमको इनहेरिट हो गया। लेकिन डीटी भी, एक देवता भी ठीक उसी तरह से किसी संपत्ति का मालिक हो सकता है जैसे एक लिविंग पर्सन, एक आम आदमी, जैसे मैं और आप।
उसमें कोई डोला नहीं है। लॉ में कोई ऐसा प्रिविलेज नहीं दिया गया है डीटी को कि डीटी को ये प्रिविलेज है कि हर हिंदू अपने घर में, आपको देखिए बहुत ही स्पष्ट बता रहा हूँ, हर हिंदू अपने घर में एक पूजा घर बनाता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, या बहुत पहले के लोगों को आप देखे होंगे, उनके पास अपने मकान होंगे, बड़ा परिसर होगा, कैंपस बड़ा होगा, उन लोगों ने अपना एक मंदिर घर में बना लेते हैं। तो किसी संपत्ति पर अगर कोई मंदिर बन गया और उस मंदिर में किसी देवता के मूर्ति की स्थापना भी हमने कर दिया, वो मंदिर चल रहा है, तो केवल मंदिर बनने से और उस मंदिर में किसी देवता की स्थापना कर देने मात्र से ही उस मंदिर में बैठा हुआ वह भगवान उस संपत्ति का मालिक नहीं हो सकता जब तक कि उस संपत्ति का असल मालिक वह संपत्ति देवता को अर्पित न करे, डेडिकेट न करे, ट्रांसफर न करे। यह इनके केस का सबसे बड़ा लूप होल है, सबसे बड़ा लूप होल है। इससे बड़ा फ्रिवलस सूट तो हो ही नहीं सकता। ये बिल्कुल वेक्सस सूट है और जितनी भी स्टोरीज इन्होंने प्लेंट में लिखा है अपने, उसका कोई प्रमाण नहीं है।
ये तो आज तक का आर्ग्यूमेंट था जो आप बता रहे हैं।
आज तक का आर्गूमेंट है।
अगला जो प्लेंट जिसको आप नेक्स्ट डेट में डिस्कस करेंगे उसमें इस तरह के प्रिविलेज पॉइंट्स क्या?
उसमें और भी आर्गूमेंट्स हमारे होंगे। हम ये साबित कर देंगे कि इसके पहले ये वक्फ करार की जा चुकी है, ये उनके उन्हीं के प्लेंट केस में साबित कर दूंगा ये ऑलरेडी ये वक्फ है। उसके बाद सब कुछ छोड़ दीजिए तो उसमें वर प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के भी प्राविधान पर भी मैं मैं बहस करूंगा। उसके बाद जो राम जन्मभूमि gyanwapi मस्जिद के केस में जो सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना ऑब्जर्वेशन दिया है, जिसमें people's of places of public act 1991 के बारे में कहा है, इस gyanwapi के बारे में भी कहा है, ये तमाम ऐसे अभी लॉ पॉइंट और फैक्ट हैं जिसको मैं अपने अगली बहस में उसको मैं करूँगा। उसको फोर टू वो उसमें नहीं आएगा, वो कवर नहीं होगा उसमें।
हाँ, सेक्शन फोर थ्री, हाँ, वो कह रहे हैं कि हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स के, अच्छा।
फोर थ्री वो कवर नहीं होगा उसमें, गलत बोल रहे हैं वो। हिस्टोरिकल उसी पब्लिक उसी प्लेस ऑफ वर्शिप में दो चीज़ें लिखी हुई हैं, religious place, place of worship and historical monuments.
जी,
Historical monuments वो होंगे जो कि पुरातत्व विभाग को दे दिया गया, उसका मैनेजमेंट पुरातत्व विभाग करता है, जैसे सारनाथ का म्यूजियम, जैसे रेड फोर्ट, जैसे ताजमहल, these are the monuments.
हम्म। हम्म।
पर gyanwapi masjid या ये ये काशी विश्वनाथ मंदिर, ये मॉन्यूमेंट्स नहीं है, ये रिलीजियस प्लेस है।
Is not a monument place.
प्लेसेस ऑफ वर्शिप ये कहता है, देखिए प्लेसेस ऑफ वर्शिप में दो चीज़ें समझ लीजिए आप, मैं आपके व्यूवर्स को समझा रहा हूँ। इस समय आप हमारे चैम्बर में बैठे हैं, ये चैम्बर में जाकर एक स्ट्रक्चर देख रहे होंगे आप, एक कमरा है, इस कमरे के अंदर का स्वरूप क्या है बताइए आप।
जी, अलमीरा है पीछे,
नहीं नहीं, ये किस, इस कमरे का नेचर क्या है? ये ये ये, ये वकील का ऑफिस है, ऑफिस है।
ऑफिस है, ऑफिस है,
इसमें जो वर्क हो रहा है वो क्या है? ऑफिशियल वर्क हो रहा है, एडवोकेट का एक वर्क है।
बिल्कुल
तो इसका जो कैरेक्टर है वो एक ऑफिस का है।
बिल्कुल।
इसमें जो एक्टिविटी हो रही है इस कमरे के अंदर वो एक ऑफिशियल वर्क डिस्चार्ज किया जा रहा है। इसमें पढ़ाई होती है, लिखाई होती है, लीगल कंसल्टेशन दिया जाता है। तो जो कैरेक्टर इस कमरे का है, कमरा इज ए स्ट्रक्चर, इस स्ट्रक्चर के अंदर जो एक्टिविटी हो रही है वो एक, एक, एक वकील का चैम्बर हो रहा है, एक उनका। अब कल के लिए मान लीजिए मैं अपनी ये पूरे कमरे को खाली कर दूं, इस पूरे कमरे का सामान निकाल के बाहर कर दूं और इसमें मैं सोफ़ा रख दूं, टेबल रख दूं, इसका नेचर क्या हो जाएगा? ड्राइंग रूम का हो जाएगा। कौन सी सेरेमनीज परफॉर्म हो रही है पर्सनल लॉ के मुताबिक, यह डिटरमिन करता है कि वह रिलीजियस उसका कैरेक्टर क्या है। रिलीजियस स्ट्रक्चर से यहाँ मतलब नहीं है, उसकी संरचना क्या है, यह इस पर प्लेसेस ऑफ वर्शिप फोकस नहीं करता है। प्लेसेस ऑफ वर्शिप फोकस ये करता है कि जो रिलीजियस सेरेमनीज, रिलीजियस कैरेक्टर किसी वर्शिप, प्लेस ऑफ वर्शिप का फिफ्टींथ अगस्त 1947 को था, उसमें बदलाव नहीं किया जाएगा। This is the religious character. Religious structure की बात नहीं हो रही है यहाँ। आप केरला वगैरह में कहीं जाएं, मैंने सुन रखा है कि वहाँ पर कोई ऐसी एक मस्जिद है, हम, हमको किसी ने बताया है, को जो भी मस्जिद है उसका स्वरूप मस्जिद का ही नहीं है, उसका मस्जिद टेम्पल का है।
विमान से
तो स्ट्रक्चर जो है वह इस बात को तय नहीं करेगा कि यह मंदिर है कि या मस्जिद है, वह वर्शिप एक्ट के पर्पस से। वर्शिप एक्ट इस बात पर निर्भर करेगा कि फिफ्टीन अगस्त 1947 को वो प्लेस ऑफ वर्शिप पर कौन सी रिलीजियस सेरेमनीज परफॉर्म हो रही थी, क्या वहाँ पूजा हो रही थी या वहाँ नमाज हो रही थी। अगर नमाज हो रही थी वहाँ, तो नमाज होना वो that shall be continued according to worship act. आप उसको पूजा करने में परिवर्तित नहीं कर सकते। इसी बात के लिए वर्शिप एक्ट पास किया गया है। इससे सिंपल भाषा समझाने के लिए और कोई तर्क नहीं दिया जा सकता है। क्यों परफॉर्म करेंगे? क्या फिफ्टीन अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन को परफॉर्म कर रहे थे? अभी तो मांग रहे हैं कि जो, जो, वो जो स्ट्रक्चर मिला हुआ है, अभी तो उस पर वो बहुत बहुत ज़्यादा दावा पेश कर रहे हैं कि वो shivling मिल गया, हमको पूजा का अधिकार दिया जाए। इसका मतलब कि आज, आज पूजा का अधिकार आप मांग रहे हैं, इसका मतलब पहले नहीं था। आज जो आप पूजा का अधिकार मांग रहे हैं, इसका मतलब पहले आपको ये अधिकार अवेलेबल नहीं था। तो पहले आप ये साबित करो ना कि पंद्रह अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन को हम पूजा करते थे।
अगर 15 अगस्त 1947 को आप पूजा नहीं करते थे तो 1947 के बाद ये जब तक ये प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट आया है आपको पूजा का अधिकार नहीं दिया जाएगा, क्योंकि अगर ये दिया जाएगा तो इसका माना जाएगा कि रिलीजियस कैरेक्टर का वो जो है कन्वर्जन हो रहा है, और रिलीजियस कैरेक्टर का कन्वर्जन नहीं होगा, इसीलिए प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट पारित किया गया है। उनका कहना बिल्कुल गलत है, उनका कहना बिल्कुल गलत है। वक्फ बनाया गया कि नहीं बनाया गया इसकी वो जांच कर सकते हैं, क्योंकि जो सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड है वो हमारी आपकी बनाई हुई बॉडी नहीं है, वो हमारा वो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की द्वारा बनाई गई एक है। जा कर के अभिलेख चेक कर लें वहाँ, वो आज से नहीं, न जाने कितने सालों से gyanwapi जो है वक्फ नंबर 100 के रूप में वहाँ पर जो वक्फ प्रॉपर्टी रजिस्टर्ड है। ये जाके पता कर लें वो कि है कि नहीं, मैं झूठ बोल रहा हूँ तो वो खुद पता कर लें। आप बताइए, अगर ये गजट हुआ तो उसमें गवर्नमेंट ने एक्शन क्यों नहीं लिया? अगर गवर्नमेंट उस समय मानी कि टेम्पल को डिमोलिश करके मॉस्क बनाया गया तो गवर्नमेंट ने एक्शन क्यों नहीं लिया उस समय? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब सीधे सीधे ये हुआ कि मॉस्क का बनना तो एडमिटेड है, सीधे सीधे वो सीधे नाक नहीं पकड़ रहे हैं, घुमा के पकड़ रहे हैं। अगर मॉस्क है, उसके अंदर प्रेयर हो रही है, नमाज पढ़ी जा रही है, तो सीधे सीधे वर्शिप एक बीच में आ जाता है। और मैं आपको बता दूं कि राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद केस में 5 जजों की बेंच थी और संजोग से उसमें एक जज वही थे डी वाई चंद्रचूड़ जो आज हैं। उन्होंने खास लिखा है कि जो past historical mistake can not be corrected by law, इसलिए कि जो कुछ भी अयोध्या में हुआ है इसकी पुनरावृत्ति कहीं और न हो, इसकी पुनरावृत्ति कहीं और न हो। लेकिन उसको, उसको भी नहीं मानना, मान रहे हैं आप। कभी आप विश्वनाथ मंदिर में काशी मसला यहाँ उठा रहे हैं, कभी आप कुतुब, कुतुब मीनार पर चले जा रहे हैं, कभी आप ताजमहल पर चले जा रहे हैं। तो मुगलों ने केवल मस्जिद ही तो नहीं बनाई, तो मुगलों ने जितना कुछ बनाया सबको नष्ट कर दो। मुगलों ने जो सड़कें बनाई उसको भी आप उखाड़ के फेंक दो, मुगलों ने जो गार्डन बनाया उसको भी उखाड़ के फेंक दीजिए आप।
वो रिबटल देंगे।
मैं इसलिए मैं इसलिए अपने आर्गूमेंट पर कॉन्फिडेंट हूँ, लॉ मुझको फेवर कर रहा है। मेरा सारी बातें लॉ पर फेवर, लॉ पर आधारित हैं। अब मैं जो कुछ भी लड़ाई लड़ रहा हूँ वो कोर्ट ऑफ लॉ में ही लड़ूंगा। मैं सड़क पर कोई बयान नहीं दूंगा और न सड़क पर मैं कोई अपील करूंगा। और लोगों से मैं यही निवेदन करूंगा कि धैर्य बनाए रखिए, कोर्ट पर विश्वास रखिए, लॉ मुझको फेवर कर रहा है। नहीं नहीं, देखिए वो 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 दूसरी बात है, उसको उसको थोड़ा सा आप समझिए।
हाँ जी।
इस केस में जहाँ पर केस था पहले सीनियर जज, सिविल जज सीनियर डिवीज़न साहब के यहाँ, तो उन्होंने कमीशन इशू कर दिया, जब उनको कमीशन इशू नहीं करना चाहिए था। जो कमीशन इशू किया वो ऑर्डर ही इलीगल था, क्योंकि उसके पहले हम लोगों की एप्लीकेशन पड़ गई थी। हम लोगों ने अब एप्लीकेशन जब दे दिया था कि सात ग्यारह, उसके पहले नहीं पड़ी, बाद में पड़ी, सेवन अलेवन की एप्लीकेशन हमारी पड़ गई थी। लॉ ये कहता है कि जैसे ही किसी भी मुकदमे में ऑर्डर सेवन और अलेवन की एप्लीकेशन पड़ जाती है तो कोर्ट को सारी कार्रवाइयाँ रोक देनी चाहिए। पहले सेवन अलेवन को आप, आपको सुनना चाहिए, यही लॉ है कि पहले ये तय तो हो कि कोर्ट ये मुकदमा विचाराधीन है कि नहीं, क्योंकि जब सूट मेंटेनेबल पाया जाएगा तभी तो फर्दर कार्रवाई करिए आप। पता लग गया आप सब कार्रवाई कर दिए और उसके बाद आप, आप ये पाए कि ये मुकदमा विचाराधीन ही नहीं है तो सब यूजलेस हो जाएगा। यही मकसद है आर्डर सेवन अलेवन का कि जैसे ही अगर ये जब भी जिस भी स्टेज पर सेवन अलेवन की एप्लीकेशन पड़ती है और सूट की मेंटेनेबिलिटी को चैलेंज किया जाता है तो कोर्ट सर्वप्रथम फर्स्ट ऑफ ऑल मेंटेनेबिलिटी को तय करे, ताकि आगे की जितनी कार्रवाइयाँ हों वो बेकार न चली जाएं, उनकी कोई ज़रूरत न पड़े। कोर्ट ने कमीशन इशू कर दिया। कमीशन इशू जब किया गया तो उसके खिलाफ हम लोग हाई सीधे हाई कोर्ट में रिट फाइल किए। अनफॉर्चुनेटली वो हमारी रिट खारिज हो गई, लेकिन उसके खिलाफ फिर हम लोगों ने दाखिल किया एसएलपी, माने सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ के सामने। हमारी वो एप्लीकेशन एसएलपी पेंडिंग ही थी और तब तक इधर कमीशन हो रहा था और कमीशन की डेट थी चौदह, पंद्रह और सोलह। सोलह तारीख को लास्ट डे ऑफ कमीशन था। हम लोग साइट पर थे, gyanwapi मस्जिद में हम लोग काम वो कमीशन करवा रहे थे, मैं खुद वहाँ पर पर्सनली प्रेजेंट था। इसी बीच वो जो वज़ू खाने में वो जो स्ट्रक्चर मिला जिसको कहते हैं ये सो कॉल्ड shivling है, अब वो गॉड नो shivling है या फव्वारा है, ये तो मैटर ऑफ एडजुडिकेशन है। मैं तो एज ए लॉयर उसको उसको डिटरमिन नहीं करूंगा कि मैं उसको साबित करूंगा कि ये shivling नहीं, लेकिन कोर्ट ऑफ लॉ में साबित करूंगा। यहाँ के सिविल जज साहब ने बगैर हम लोगों को सुने, ये प्रिज्यूम करते हुए बिना किसी एविडेंस के ये मान लिया कि हाँ वो shivling है और उसको सील करने का ऑर्डर दे दिया।
सोलह पाँच दो हज़ार बाईस को। जब सोलह पाँच दो हज़ार बाईस को सिविल जज साहब ने ये ऑर्डर पास किया तो उनके फाइल पर या उनके रिकॉर्ड पर ये कोई एविडेंस, ठोस एविडेंस इस बात की नहीं थी कि वाकई वहाँ पर shivling है।
यहीं पे हम आपको रोकेंगे। आप जब ये कह रहे हैं कि एक्सपार्टे ऑर्डर दे दिया सीनियर सिविल जज ने, लेकिन आ, आपने यही पॉइंट रेज किया सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन वो जो जो ऑर्डर था उस ऑर्डर को रिजेक्ट तो नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि आप प्रोटेक्ट कीजिए।
नहीं, मैं मैं नहीं मैं नहीं मैं आपको मैं आपको समझा रहा हूँ, बहुत अच्छा सवाल किया आपने, उसको पहले समझ लीजिए।
हम्म।
जब सोलह पाँच दो हज़ार बाईस को उन्होंने सील कर दिया और उस समय हम लोगों की S L P supreme court में पेंडिंग थी, लिहाजा इस आर्डर को भी हम लोगों ने उस पर टैग कर दिया, उसको भी वहीं पर चैलेंज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने जो सत्रह तारीख तक के लिए जो वहाँ पर सील करने का जो आदेश किया है कि वो तब तक वो सील रहे, वह इंटरिम ऑर्डर है, वो फाइनल ऑर्डर नहीं है, वह इंटरिम ऑर्डर है वो। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने तय कर दिया कि वो shivling ही है। ये जो इस तरह की जो बातें कही जा रही है वो भ्रमित करने के लिए है। और सुप्रीम कोर्ट ने इसीलिए वो हमारी बात को मान लिया कि नहीं, पहले सेवन अलेवन को आप तय करो, पहले मेंटेनेबिलिटी पर आप सुनो। सुप्रीम कोर्ट ने वो इंटरिम ऑर्डर पास किया है, इंटरिम ऑर्डर का मेरिट से कोई लेना देना नहीं है। देखिए, इसलिए इसलिए मैं बार बार प्रे कर रहा हूँ, इसलिए मैं बार बार प्रे कर रहा हूँ कि कमिश्नर को जो विजिट करता है उसको केवल वह रिपोर्ट देखने देना देना होता है कि उन्होंने अपने दौरान निरीक्षण उन्होंने क्या क्या देखा, क्या क्या देखा, उसको डिटरमिन करने का उनको राइट नहीं है।
आप बार बार ये प्रे कर रहे थे कि उसको shivling नाम जी।
ये डिटरमिन करेगी कोर्ट ऑफ लॉ और वो भी डिटरमिन करेगी एविडेंसेस के लाइट में। वह इस तरह का एक स्ट्रक्चर पाया गया, कमिश्नर ये ये तो रिपोर्ट कर सकता है, लेकिन हम और आप उसको shivling या फव्वारा नहीं कर सकते, क्योंकि मैटर कोर्ट ऑफ लॉ में पेंडिंग है। तो कोर्ट को तय करने दीजिए ना, कोर्ट तय करेगी कि वह shivling है या फव्वारा है। shivling में कहीं छेद तो होना पाया नहीं जाता। और जितने भी shivling के स्ट्रक्चर आप देखे होंगे या पाए होंगे महादेव मंदिर, तमाम मंदिरों में बारह ज्योतिर्लिंग, बारह ज्योतिर्लिंग ही हैं। आप सोमनाथ को देख लीजिए, नागेश्वर को देख लीजिए, ओंकारेश्वर को देख लीजिए, काशी विश्वनाथ को देख लीजिए, रामेश्वर को देख लीजिए, बारह ज्योतिर्लिंग हैं। कम से कम उसमें से पांच ज्योतिर्लिंग का तो मैं खुद दर्शन कर चुका हूं अब तक। और बकिया जितने shivling हो सकते हैं, या इसके अलावा जो shivling की एक परिकल्पना आपके किसी भी हिंदू के दिमाग में होगी कि shivling ऐसा होना चाहिए, ऐसा होगा, उससे भी यह स्ट्रक्चर बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल डिफरेंट है।
लेकिन ये बात कोर्ट ऑफ लॉ में तय होने दीजिए।
तो ये shivling मिला, ये कहाँ से आ गया?
ये तो उन्हीं लोगों से पूछिए, हिंदू पक्ष लोगों से, जो जो चिल्ला चिल्ला के करें कि भगवान मिल गया, भगवान मिल गया, बाबा मिल गए, shivling मिल गया, बाबा मिल गए, ये तो वही लोग बता रहे हैं। तमाम मीडिया में दिखाया जा रहा है, मीडिया भी ट्रायल कर रही है कि हाँ shivling है, shivling कह करके मीडिया।
कोर्ट कमिश्नर चुप हैं, आ, लेकिन फिर कोर्ट अपने वर्डिक्ट में, ऑर्डर में वर्ड shivling इज यूज कर देती है, ये प्रॉब्लमेटिक है ना।
नहीं नहीं, आप गलत बोल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में यूज़ किया है रिपोर्टेड shivling.
नहीं, हाँ नहीं, हम सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं कर रहे हैं, आपके जो सिविल जज का ऑर्डर है। हाँ
वही तो मैं कह रहा हूँ, सिविल जज ने जो अपने ऑर्डर में shivling वर्ड यूज़ किया, ये बिल्कुल नॉन जुडिशियल ऑर्डर है। ये ये तो उसको मैं कह ही रहा हूँ कि नॉन जुडिशियल ऑर्डर है। उसके बाद ये मैटर सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट ने वर्ड shivling यूज़ नहीं किया है, रिपोर्टेड shivling.
एग्जैक्टली, हाँ।
तो रिपोर्टेड shivling और shivling में फर्क नहीं समझ में आया कि as it has been reported, it doesn't mean कि सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया है कि वो shivling है, लेकिन इंटरिम ऑर्डर कर दिया कि सत्तर तक भाई उसको जैसी स्थिति है उसी बनाए रखो।
हम्म, हम्म,
मीन वाइल डिस्ट्रिक्ट जज को ये कर दिया कि आप पहले कोई केस की मेंटेबिलिटी को आप तय करो। अब डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट जज साहब उस केस की मेंटेबिलिटी पर सुनवाई कर रहे हैं।
कितना? हाँ।
नंदी जो बोल रहे हैं कि साढ़े तीन सौ साल से उधर ही उनका वो है, वो भी एक एविडेंस के तौर पे
आ, देखिए, नंदी को वो लोग एक बता रहे हैं कि नंदी का मुंह चूंकि इधर है इसलिए shivling वहीं होगा। अभी तो मैंने भी कोई अब कुछ, अब हमको तो व्यक्तिगत जानकारी नहीं है, लेकिन हमको कुछ लोगों ने बताया शायद या कहीं से कोई कि नंदी भी बाद में इस्टेब्लिश किया गया है अट्ठारह सौ अड़तालीस में, जो मुझको बताया गया है। तो अब तो अगर ये बात होगी तब तो ये देखा जाएगा ना कि न, वास्तव में नंदी का जो स्ट्रक्चर है वो कब का है, वो प्रारंभ का है कि बाद में किया गया है। तो वो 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 कोई लैंडमार्क नहीं है।
अच्छा, रूल ऑफ
देखिए, एक बात आप समझ लीजिए यार, कोर्ट ऑफ लॉ में कानून बहुत निर्दयी होता है। Law is very cruel. Law में सेंटिमेंट और आस्था की कोई जगह नहीं है। लॉ की अपनी एक निगाह है। कानून के परिधि में जो आएगा उसको रेमेडी मिलेगी, कानून के बाहर आप आएंगे आपको रेमेडी नहीं मिलेगी, आप आस्था लेकर ढोते रहिए अपना आप। मैं आपकी बात मान रहा हूँ, मैं आपकी बात मान रहा हूँ, लेकिन देखिए सुप्रीम कोर्ट ने राम जन्मभूमि में जो जजमेंट दिया है, अब क्योंकि वो जजमेंट है उस पर कोई क्रिटिसिज्म तो मैं नहीं कर सकता, ना करना चाहिए किसी भी व्यक्ति को। उस जजमेंट को सभी लोगों ने मान लिया, हिंदुओं ने भी मान लिया, मुसलमानों ने मान लिया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने खुद ये लिखा है कि राम का जन्म उसी स्थान पर हुआ, ये तो तय नहीं है, लेकिन ये लोगों की आस्था है।
तो ऐसा नहीं कि एक जगह आस्था को अगर दे दिया गया तो वह एक प्रेसिडेंट बन जाएगा, यहाँ भी आस्था की बात हो जाएगी। और राम जन्मभूमि का मसला यहाँ के मसले से बिल्कुल विपरीत है, बिल्कुल अलग है, दोनों को आप पैरेलल नहीं देख सकते। राम जन्मभूमि के मसले में ये उसमें ऑलरेडी रामलला की मूर्तियाँ प्रतिस्थापित थी 1950 से, और कोई नमाज उसमें नहीं पढ़ी जा रही थी एडमिटेडली। यहाँ पर यह कहा जा रहा है, अच्छा वहाँ पर यह नहीं कहा गया कि वहाँ पर तोड़ करके राम जन्मभूमि को तोड़ कर राम किसी राम मंदिर को तोड़ करके बाबरी मस्जिद बनाई गई है। यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि मंदिर को तोड़ करके मस्जिद बनाया गया है 1669 में। दोनों की दोनों का बैकबोन अलग है, दोनों का फैक्ट अलग है।
दो फाइनल क्वेश्चन, एक
बिल्कुल मुश्किल नहीं है। अभय नाथ यादव एडवोकेट जैसे अपने अन्य मुकदमों को कानून की निगाह से देखता है, वैसे ही अभय नाथ यादव एडवोकेट इस मुकदमे के को भी कानून की निगाह से देख रहा है। और आप इमेजिन नहीं करेंगे, हमको मुस्लिम फ्रेंड्स जो मेरे हैं या जो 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 जितने हमारे भी हिंदू हिंदू मुस्लिमों से ज़्यादा इनकरेज हमें हिंदुओं से मिल रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग एडवोकेट हैं। एडवोकेट और डॉक्टर ये देख करके किसी का मुकदमा या किसी का इलाज नहीं करता कि उसके सामने आने वाला व्यक्ति कौन है। अगर आप डॉक्टर हैं और किसी मुस्लिम के पेट में फोड़ा हो गया और वो आपके यहाँ जाता है, आप उसका ऑपरेशन नहीं करेंगे, ये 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 समझ करके कि ये मुस्लिम है। उसी तरह से वकील किसी धर्म का नहीं होता है, किसी जाति का नहीं होता है, किसी वर्ग का नहीं होता है। उसके यहाँ जो भी व्यक्ति आ रहा है, जो प्रताड़ित है, जिसको न्याय चाहिए, उसको हम न्याय दिलाने का काम करते हैं। एक वकील की निगाह में उसका मुवक्किल सिर्फ उसका मुवक्किल होता है, न वो न हिंदू होता है न मुसलमान होता है।
Thank you so much sir, बहुत शुक्रिया।